परिचय।
अ, सुधा, देखो मैंने एक त्रिभुज बनाया है। क्या तुम इसका समरूप त्रिभुज बना सकती हो? हाँ, मैं बना सकती हूँ, लेकिन मेरे पास स्केल नहीं है जिससे मैं इसकी भुजाओं की लंबाई माप सकूँ। क्या तुम्हें पता है कि बिना मापे भी इसे बना सकते हैं? सचमुच? हाँ, हमारे शिक्षक ने हमें कई तरह की रचनाएँ सिखाई हैं। क्या तुम जानना चाहती हो? हाँ, ज़रूर। ठीक है, आओ आज मैं तुमको कुछ रचनाओं के बारे में बताती हूँ।
उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। एक रेखाखंड को दिए गए अनुपात में विभाजित करना। दिए गए स्केल गुणक के अनुसार दिए हुए त्रिभुज के समरूप एक त्रिभुज की रचना करना, जो एक से कम या एक से अधिक हो सकता है। किसी बाह्य बिंदु से किसी वृत्त पर एक स्पर्श रेखा युग्म की रचना करना। रेखाखंड। ज्यामिति में रेखाखंड एक रेखा होती है जो दो बिंदुओं के अंत को जोड़ती है और इन अंत बिंदुओं के बीच का प्रत्येक बिंदु इस रेखा पर स्थित होता है। त्रिभुज या वर्ग की भुजाएँ रेखाखंड का उदाहरण हैं। सामान्यतः जब अंत बिंदु किसी बहुभुज के शीर्ष हों तो रेखाखंड बहुभुज का एक किनारा यदि वो आसन्न भुजाएँ हैं तो होती हैं, अन्यथा एक विकर्ण होती हैं। जब अंत के बिंदु वक्र जैसे कि वृत्त पर स्थित हों तो रेखाखंड को जीवा या वक्र का कहा जाता है। रेखाखंड का विभाजन। यदि हमें एक रेखाखंड दिया गया है और हमें इसे छह और तीन के अनुपात में विभाजित करना है, हम इसकी लंबाई को मापकर इस पर एक बिंदु अंकित कर दिए हुए अनुपात में विभाजित कर सकते हैं। लेकिन कल्पना कीजिए कि हमारे पास इसे ठीक-ठीक विभाजित करने का कोई तरीका नहीं है। इसलिए हम किसी रेखाखंड को दिए गए अनुपात में विभाजित करने के लिए अगली स्क्रीन में दिखाई गई रचना का प्रयोग करते हैं। आइए सीखें।
रचना प्रथम। रचना। किसी रेखाखंड को दिए हुए अनुपात में विभाजित करना। रेखाखंड ए बी दिया गया है। हम इसे m और n के अनुपात में विभाजित करना चाहते हैं, जहाँ m और n धनात्मक पूर्णांक हैं। मान लेते हैं कि m बराबर चार और n बराबर दो। रचना के चरण। एक एक किरण AX खींचिए, जो AB से एक न्यून कोण बनाए। दो, अब प्रकार की मदद से m धन n बिंदुओं को अंकित करें, जो कि AX पर छह बिंदुओं A1, A2, A3, A4, A5 और A6 पर हैं। इस तरह AA1 बराबर A1, A2 बराबर A2, A3 बराबर A3, A4 बराबर A4, A5 बराबर A5, A6। Number तीन, BA छह को मिलाएँ। चार, अब चूँकि m बराबर चार, इसलिए A4 बिंदु से होकर हम एक समानांतर रेखा A6B A4 पर कोण AA6B के समान एक कोण बनाकर खींचते हैं, जो AB को C बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। तब AC अनुपात CB बराबर चार अनुपात दो। आइए अब हम गणितीय रूप से सिद्ध करें कि यह किस प्रकार सत्य है। चूँकि A4C A6B के समानांतर है, मूल अनुपातिक प्रमेय के अनुसार AA4 बटे A4A6 बराबर AC बटे CB। अब रचना के द्वारा AA4 बटे A4A6 बराबर चार बटे दो, इसलिए AC बटे CB बराबर चार बटे दो। यह दर्शाता है कि C AB को चार अनुपात दो के अनुपात में विभाजित करता है। त्रिभुज की रचना। अब हम रेखाखंड के विभाजन का प्रयोग करते हुए त्रिभुज की रचना करना सीखेंगे। रचना। दिए गए त्रिभुज के समरूप त्रिभुज की रचना करना, जबकि स्केल गुणक दिया हो।
यहाँ स्केल गुणक का अर्थ है कि रचना किए जा रहे त्रिभुज की भुजाओं का दिए गए त्रिभुज की संगत भुजाओं से अनुपात। इसकी रचना के लिए हमारे पास दो भिन्न भिन्न स्थितियाँ हैं। पहली स्थिति में त्रिभुज की रचना दिए गए त्रिभुज से छोटी और दूसरे में त्रिभुज की रचना दिए गए त्रिभुज से बड़ी हो। इसे समझने के लिए हम कुछ उदाहरणों को हल करेंगे। उदाहरण, एक त्रिभुज ABC की रचना कीजिए, जिसकी भुजाएँ तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर हों। एक त्रिभुज बनाएँ जो A dash B C dash त्रिभुज के समरूप हो और उसकी हर भुजा त्रिभुज ABC की संगत भुजाओं की दो बटा तीन हो। रचना के चरण। एक, चार सेंटीमीटर का एक रेखाखंड BC खींचिए। क्रमशः B और C केंद्र और तीन सेंटीमीटर व पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या के साथ दो चाप खींचिए, जो परस्पर बिंदु A पर प्रतिच्छेद करते हैं। AB और AC को मिलाएँ। दो, एक किरण BX खींचिए, जो BC के साथ शीर्ष A के विपरीत और न्यून कोण बनाए। तीन तीन, दो बटा तीन में दो और तीन में जो बड़ा है, उसको चिन्हित कीजिए। BX पर B1, B2 और B3 इस प्रकार अंकित कीजिए कि BB1 बराबर B1 B2 बराबर B2 B3। चार B3 C को मिलाएँ। पाँच, संगत कोणों की रचना से B2 पर BC के समानांतर B2C डैश खींचिए, जो C डैश में BC के प्रतिच्छेद के बराबर हो। छह, अब CA के समानांतर C डैश से जाने वाली रेखा खींचिए, जो BA को A डैश पर प्रतिच्छेदित करे। त्रिभुज A dash B C dash ही वांछित त्रिभुज है। उदाहरण द्वितीय, एक त्रिभुज की रचना कीजिए जो दिए गए त्रिभुज ABC के समरूप हो और इसकी भुजाएँ त्रिभुज ABC की संगत भुजाओं की पाँच बटा तीन हो, यानी स्केल गुणक पाँच बटा तीन है। हल, एक त्रिभुज ABC खींचिए। हमें ऐसे त्रिभुज की रचना करनी है जिसकी भुजाएँ समरूप त्रिभुज ABC की भुजाओं की पाँच बटा तीन हो।
रचना के चरण। एक एक रेखा बी एक्स खींचिए, जो BC के साथ न्यून कोण बनाए और शीर्ष ए के विपरीत ओर हो। दो बी एक्स पर पाँच पाँच बटा तीन में पाँच और तीन में से जो अधिक है, उन बिंदुओं बी एक, बी दो, बी तीन, बी चार और बी पाँच को इस प्रकार चिन्हित करें कि बी बी एक बराबर बी एक बी दो बराबर बी दो बी तीन बराबर बी तीन बी चार बराबर बी चार बी पाँच। नंबर तीन, बी तीन। तीसरा बिंदु पाँच बटा तीन में तीन और पाँच में से तीन का छोटा होना, इसको सी से मिलाएँ और बी तीन सी के समानांतर बी पाँच से जाने वाली एक रेखा खींचें, जो विस्तारित रेखाखंड बी सी को सी डैश पर प्रतिच्छेदित करे। चार सी ए के समानांतर सी डैश से जाने वाली एक रेखा खींचें, जो विस्तारित रेखाखंड बी ए को ए डैश पर काटे। पाँच, तब A dash B C dash वांछित त्रिभुज होगा। वृत्त की स्पर्श रेखा। हम जानते हैं कि यदि बिंदु वृत्त के अंदर हो तो वृत्त की कोई स्पर्श रेखा इस बिंदु से होकर नहीं जाएगी। यदि बिंदु वृत्त पर हो तो इससे होकर केवल एक स्पर्श रेखा जाती है। वृत्त पर स्पर्श रेखा इस बिंदु से जाने वाली त्रिज्या के लंबवत होती है। इसलिए एक वृत्त पर स्पर्श रेखा खींचने के लिए हम उस बिंदु से त्रिज्या खींचते हैं और उस त्रिज्या के लंबवत उस बिंदु से जाती हुई एक रेखा खींचते हैं। यह रेखा वांछित स्पर्श रेखा होगी। और अगर बिंदु वृत्त के बाहर हो तो इस बिंदु से जाने वाली वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएँ होती हैं। वृत्त पर स्पर्श रेखा की रचना। रचना। किसी बाह्य बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखा की रचना करना। हमें एक केंद्र ओ वाला एक वृत्त और बाह्य बिंदु S दिया है। हम S से वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएँ खींच सकते हैं। रचना के चरण। एक, एस ओ को मिलाएँ और इसे समद्विविभाजित करें। कल्पना कीजिए कि ए एस ओ का मध्य बिंदु है। दो, ए को केंद्र और ए ओ को त्रिज्या मानकर एक वृत्त बनाएँ। यह वृत्त को बिंदुओं Q और R पर प्रतिच्छेदित करेगा। तीन, एस क्यू और एस आर को मिलाएँ। एस क्यू और एस आर दो वांछित स्पर्श रेखाएँ हैं।
आइए अब जानते हैं कि यह रचना हमें किस प्रकार वांछित स्पर्श रेखा प्रदान करती है। ओ क्यू को मिलाएँ। अब हम देख सकते हैं कि एस क्यू ओ अर्धवृत्त का एक कोण है और इसलिए कोण एस क्यू ओ बराबर 90 डिग्री। ओ क्यू वृत्त की दी हुई एक त्रिज्या भी है, अतः एस क्यू वृत्त की स्पर्श रेखा है। इसी तरह हम कह सकते हैं कि एस आर भी वृत्त की एक स्पर्श रेखा है। मूल्यांकन। आइए आगे बढ़ने से पहले देखें कि आपने क्या सीखा है। सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थान में रखें। क्या आप जानते हैं? अगर वृत्त का केंद्र ना दिया हो तो इसके केंद्र को ज्ञात करने के लिए हम दो असमानांतर जीवा को लेने के बाद उनके लंब समद्विभाजक का प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात करते हैं। वह प्रतिच्छेद बिंदु वृत्त का केंद्र होता है। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। एक रेखाखंड को दिए गए अनुपात में विभाजित करना, एक दिए हुए त्रिभुज के समरूप त्रिभुज की रचना करना जबकि स्केल गुणक दिया गया हो जो एक से कम या एक से अधिक हो सकता है। किसी बाह्य बिंदु से किसी वृत्त पर एक स्पर्श रेखा युग्म की रचना करना।